हाँ जी, तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त गगनदीप, आपके अपने फेवरेट चैनल GdTechy से। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने वीडियो के टॉपिक को जानते हैं और फिर जल्दी से करते हैं वीडियो को शुरू। दोस्तों, आपको पता ही है कि कोरोना की थर्ड वेव के चलते स्कूल कॉलेजेस को बंद किया गया था और जो एजुकेशन है वो ऑनलाइन चल रही थी। सो उसी बीच एजुकेशन डिपार्टमेंट ने जैसे ही स्कूल खोले उसके बाद अनाउंसमेंट की कि जो एग्जामिनेशन है वो ऑफलाइन मोड में होंगे और जो क्वेश्चन पेपर है वो ऑब्जेक्टिव टाइप ही होंगे। लेकिन दोस्तों, शायद एजुकेशन डिपार्टमेंट अब थोड़ी सी नरमी के मूड में है। जी हाँ दोस्तों, स्टूडेंट्स के लिए एक नया ऐलान किया गया है रिलेटेड टू एग्जामिनेशन। तो क्या है वो बड़ा ऐलान, आज की इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फटाफट से करते हैं वीडियो को शुरू। तो देखिए दोस्तों, ये एक अपडेट निकल के आ रहा है। देखिए, ICSE ISC semester 2 exam 2022 CISCE ਨੇ ਪ੍ਰੀ ਬੋਰਡ ਪ੍ਰੀਖਿਆਵਾਂ ਦੇ ਸਬੰਧ 'ਚ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼। ਕੀ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਨੇ, अब हम वो भी जानेंगे। तो देखिए दोस्तों, जैसे मैं नीचे आता हूं, देखिए CICS ਨੇ 10ਵੀਂ ਅਤੇ 12ਵੀਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੀ ਬੋਰਡ ਪ੍ਰੀਖਿਆਵਾਂ ਸੰਬੰਧੀ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਹਨ। ਭਾਰਤੀ ਸਕੂਲ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਪ੍ਰੀਖਿਆਵਾਂ ਲਈ ਕੌਂਸਲ CICSE ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਕੂਲ ਸਿਲੇਬਸ ਪੂਰਾ ਨਾ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ 10ਵੀਂ ਅਤੇ 12ਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੀ ਬੋਰਡ ਆਯੋਜਿਤ ਕਰਨਗੇ। ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ CICSE ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ICSE ਅਤੇ ISC ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਲਈ ਪ੍ਰੀ ਬੋਰਡ ਪ੍ਰੀਖਿਆਵਾਂ ਨਾ ਕਰਵਾਓ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਸਿਲੇਬਸ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਵਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜੇਕਰ ਸਿਲੇਬਸ ਅਧੂਰਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕੌਂਸਲ ਨੇ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੀ ਬੋਰਡ ਪ੍ਰੀਖਿਆਵਾਂ ਨਾ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਹਦਾਇਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਪ੍ਰੀ ਬੋਰਡ ਪ੍ਰੀਖਿਆਵਾਂ ਮਾਰਚ ਦੇ ਅੰਤ ਅਤੇ ਅਪ੍ਰੈਲ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਕਰਵਾਈਆਂ ਜਾਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਹਨ। दोस्तों, पढ़ाई में है डाउट तो सोल्यूशन है जी डाउटनट। किसी भी क्वेश्चन का फोटो खींचिए और क्रॉप कीजिए, वीडियो सॉल्यूशन होगा आपके सामने विद इन फ्यू सेकंड्स। जी हां दोस्तों, फ्री में पूछे अनलिमिटेड सवाल, तो कैसे सोल्यूशन है जी डाउटनट। क्लास 6 से लेके 12 तक IIT, JEE mains, NEET, CBSE, UP, Bihar board, Rajasthan या किसी भी अन्य बोर्ड का फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी या फिर साइंस किसी भी सब्जेक्ट का सोल्यूशन है जी डाउटनट। इसी के साथ ही ऑनलाइन क्लासेस क्लास 9 से 12 तक IIT, JEE mains और नीट की ऑनलाइन चल रही हैं, जिसे लेके बच्चे जो हैं फर्स्ट रैंक जो हासिल कर रहे हैं। तो अभी इंस्टॉल कीजिए डाउटनट ऐप। जी हाँ दोस्तों, ये एक अनाउंसमेंट जारी की है जी CICSE बोर्ड ने कि उन्होंने स्कूल्स को ये कह दिया है कि अगर बच्चों का सिलेबस पूरा नहीं हुआ है due to corona third wave, तो अभी प्री बोर्ड के जो एग्जाम है वो कंडक्ट ना करवाए जाएं जब तक कि सिलेबस पूरा नहीं होता। सो दोस्तों, अब आप ही बताइए, अगर हम बात करें पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की, क्योंकि पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड का एक नोटिफिकेशन वायरल हुआ, ऑफिशियल अपडेट नहीं आई, उसके बाद पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड के जितने भी स्कूल्स हैं उन्होंने प्री बोर्ड लेने शुरू भी कर दिए। ये भी नहीं देखा कि बच्चों का सिलेबस पूरा हुआ या फिर नहीं। तो आप हमें comment करके बताइए कि क्या पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड का लिया गया ये फैसला जायज था या फिर नहीं। बाकी दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज शेयर comment के जरिए जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। सो इस वीडियो में इतना ही।